ठिसलोनिक्यों के नाम पॉलुस प्रेडित की पहली पत्री, चौथा अध्याय निदान हे भाईयों, हम तुम से बिंती करते हैं, और तुम्हें प्रभु इश्यु में समझाते हैं, कि जैसे तुमने हम से योगे चाल चलना, और परमेश्वर को प्रसन्न करना सीखा है, और जैसा तुम चलते भी हो, वैसे ही और भी बढ़ते जाओ, क्योंकि तुम जानते ह कि हमने प्रभु इश्यु की ओर से तुम्हें कौन-कौन सी आग्या पहुचाई, क्योंकि परमेश्वर की इच्छा यह है, कि तुम पवित्र बनो अर्थात व्यभिचार से बचे रहो, और तुम में से हर एक पवित्रता और आदर के साथ अपने पात्र को प्राप्त करना जाने, और यह काम अभिलाशा से नहीं, और ना उन जातियों की नाई, जो परमेश्वर को नहीं जानती, कि इस बात में कोई अपने भाई को न ठगे, और ना उस पर दाउं चलाए, क्योंकि प्रभु इन सब बातों का पल्टा लेने वाला है, जैसा कि हमने पहले तुम से क और चिताया भी था, क्योंकि परमेश्वर ने हमें अशुद होने के लिए नहीं, परंतु पवित्र होने के लिए बुलाया है, इस कारण जो तुछ जानता है, वह मनुश्र को नहीं, परंतु परमेश्वर को तुछ जानता है, जो अपना पवित्रात्मा तुम्हें देता ह किन्तु भायचारी की प्रीती के विशे में यह अवश नहीं कि मैं तुम्हरे पास कुछ लिखूं, क्योंकि आपस में प्रेम रखना तुमने आप ही परमेश्वर से सीखा है। और सारे मकी दुनिया के सब भायों के साथ ऐसा करते भी हो। पर हे भायों हम तुम्हें समझाते हैं कि और भी बढ़ते जाओ। और जैसी हमने तुम्हें आग्या दी वैसे ही चुपचाप रहने और अपना-पना काम काज करने और अपने-पने हाथों से कमाने का प्रेत्न कर कि बाहर वालों के साथ सभ्यता से बरताव करो और तुम्हें किसी वस्तु की घटी न हो। हे भायों हम नहीं चाहेते कि तुम उनके विशे में जो सोते हैं अग्यान रहो। ऐसा नहो कि तुम औरों की नाई शोक करो जिन्हें आशा नहीं। क्योंकि यदि हम प्रतीती करते हैं कि यिश्व मरा और जी भी उठा तो वैसे ही परमेश्वर उन्हें भी जो यिश्व में सो गए हैं उसी के साथ ले आएगा। क्योंकि हम प्रभु के वचन के अनुसार तुम से यह कहते हैं कि हम जो जीवित हैं और प्रभु के आने तक बचे रहेंगे तो सोय हुऊं से कभी आगे न बढ़ेंगे क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उतरेगा उस समय ललकार और प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा और परमेश्वर की तुरही फूकी जाएगी और जो मसीह में मरे हैं वे पहले जी उठेंगे तब हम जो जीवित और बचे रहेंगे उ दिया करो